नमस्कार, मैं हूं आरती, P three news Jharkhand में आपका स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी और All Indian Student Union party के बीच बात बन गई है। सुदेश महतो की पार्टी दस सीट पे चुनाव लड़ेगी, जब तीन सीट पे दोस्ताना संघर्ष होगा। कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए सुखदेव भगत को लोहरदगा से बीजेपी का टिकट मिल गया है। इस सीट पे आजसू के पूर्व विधायक कमल किशोर भगत की पत्नी नीरू शांति भगत ने दो दिन पहले ही नामांकन दाखिल कर दिया था। बताया जा रहा है कि रात एक बजे भाजपा ने आजसू के सामने प्रस्ताव रखा कि वह दस सीटों पे चुनाव लड़े, लेकिन देर रात आजसू ने कुछ स्पष्ट नहीं किया था। बात बन गई है, दोनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे। हालांकि तीन ऐसी सीटें हैं जहां दोस्ताना संघर्ष होगा। इसके पहले ऐसा लग रहा था कि दोनों पार्टियां का गठबंधन टूट जाएगा। jharkhand में पहले फेज के लिए तेरह सीटों पे चुनाव हो रहा है। पहले चरण के मतदान के लिए अधिसूचना जारी होने के बाद बुधवार को अंतिम दिन पलामू प्रमंडल की नौ सहित कुल तेरह सीटों के लिए मतदान पत्र भरे जाएंगे। चौदह नवंबर को नामांकन पत्रों की जांच होगी, जबकि सोलह नवंबर को नाम वापस लिए जा सकेंगे। पहले चरण का मतदान तीस नवंबर को होगा। डाल्टनगंज विधानसभा सीट के लिए जहां भाजपा उम्मीदवार आलोक चौरसिया का नामांकन पत्र दाखिल करेंगे, वहीं सीट पे भाजपा के बागी जिला पार्षद उपाध्यक्ष संजय सिंह निर्दलीय उम्मीदवार नामांकन पत्र भर सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की याचिका पे सुनवाई करने के लिए बुधवार को राजी हो गया। याचिका में उन्होंने चुनाव खर्च का ब्यौरा न देने की वजह से वर्ष दो हज़ार सत्रह में उन्हें अयोग्य ठहराए जाने की चुनौती दी है। भारत के चीफ जस्टिस का पदभार संभालने जा रहे न्यायमूर्ति एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली पीठ ने इस दलील पे विचार किया कि इस तथ्य को मद्देनजर रखते हुए तत्काल सुनवाई की जरूरत है, क्योंकि आगामी विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिम तारीख अठारह नवंबर को खत्म हो रही है। विमान में अपना जन्मदिन मनाने को लेकर विरोधियों का हमला झेल रहे राजद नेता तेजस्वी यादव ने मंगलवार को कहा कि दूध बेचने वालों का प्लेन में चढ़ना लोगों को पच नहीं रहा है। प्लेन में अपना बर्थडे मनाने वाले नेता तेजस्वी यादव ने मंगलवार को अपने ट्विटर हैंडल पे एक तस्वीर पोस्ट की, जिसमें वो विमान की यात्रा के दौरान चाय पी रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हम सड़क पे अमरूद, भुट्टा, भूजा और चाट खाते हैं और प्लेन में कबाब भी, लेकिन पेट दर्द किसी और को होता है। लोहरदगा विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी सुखदेव भगत ने बुधवार को नामांकन दाखिल कर दिया है। वहीं पांकी विधानसभा सीट से शशिभूषण मेहता ने भी नामांकन दाखिल किया। दोनों ही नेता हाल में भाजपा में शामिल हुए। लोहरदगा सीट से सोमवार को आजसू प्रत्याशी के उम्मीदवार के रूप में नीरू शांति भगत ने सोमवार को लोहरदगा में नामांकन दाखिल किया। jharkhand विधानसभा में पांच चरणों के तहत विधानसभा चुनाव होने को है, जिसके पहले चरण के लिए तेरह नवंबर को नामांकन का आखिरी दिन है।
राफेल डील के मामले में लगाई गई पुनर्विचार याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को अपना फैसला सुनाएगी। आपको बता दें कि इस मामले में मोदी सरकार को दो हज़ार अठारह में सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट मिल गई थी, जिसके बाद पुनर्विचार याचिका दायर की गई थी। याचिका के पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण शौरी, यशवंत सिन्हा और वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने दायर की थी। रिटायरमेंट के पहले चीफ जस्टिस रंजन गोगोई इस मामले पर भी अपना निर्णय सुनाएंगे। इसके पूर्व जस्टिस गोगोई की अध्यक्षता वाली पांच सदस्यीय बेंच अयोध्या मामले में नौ नवंबर को ऐतिहासिक फैसला सुना चुकी है। अब बात करते हैं कर्नाटका में होने वाली विधानसभा उपचुनाव की। कर्नाटक की पंद्रह विधानसभा सीटों पर पांच दिसंबर को उपचुनाव होगा। चुनाव आयोग ने शुक्रवार को इसकी घोषणा कर दी है। आयोग ने कहा कि पांच दिसंबर से चुनाव की शुरुआत होगी और ग्यारह दिसंबर के पहले चुनावी प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। जिन विधानसभा सीटों पर चुनाव होने को है वो इस प्रकार है: अथानी, कांगवाड़, गोकक, यल्लापुर, रानीबेन्नूर, हीरेकेन्नूर, विजयनगर, चिल्कावल्लापुर, के आरपुरा, यशवंतपुरा, शिवाजीनगर, महालक्ष्मी, हेसाकोटे, कृष्णराजपेटे और हंसुर। वोटर सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को कर्नाटका के सत्रह अयोग्य विधायकों की याचिका पर फैसला सुनाया। कोर्ट ने पूर्व विधानसभा स्पीकर के आर रमेश कुमार के विधायकों को अयोग्य ठहराने का फैसला को सही बताया है। हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने स्पीकर के उस आदेश को गलत ठहराया जिसमें उन्होंने विधायकों के कर्नाटका विधानसभा में पूरे कार्यकाल के लिए अयोग्य ठहरा दिया था। जस्टिस रमना की बेंच ने कहा कि विधायक पांच दिसंबर को होने वाले उपचुनाव लड़ सकते हैं। अगर वे जीतते हैं तो मंत्री भी बन सकते हैं। जस्टिस रमना ने यह बात कहा कि लोगों की अस्थायी सरकार से वंचित नहीं किया जा सकता। आपको बता दें कि उनतीस जुलाई को रमेश कुमार तत्कालीन मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी के फ्लोर टेस्ट के दौरान सत्रह बागी विधायकों को अयोग्य करार दिया था। वे सभी विधायक विश्वास मत के दौरान गैर हाजिर रहे, जिससे कांग्रेस जे डी एस का गठबंधन की सरकार भी गिर गई थी। इसके बाद राज्य में भाजपा की सरकार बनी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्राजील में होने वाले ब्रिक्स देशों के शिखर सम्मेलन में भाग ले रहे हैं। पी एम मंगलवार शाम को दिल्ली से रवाना हुए थे। ब्रिक्स देशों का यह सम्मेलन तेरह व चौदह नवंबर को होगा, जिसमें डिजिटल इकोनॉमी, विज्ञान, प्रौद्योगिकी व आतंकवाद रोधी अभियान जैसे क्षेत्रों में सहयोगी बढ़ाने पर चर्चा होगी। सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या की विवादित दो दशमलव सात एकड़ जमीन पर रामलला का अधिकार बताते हुए केंद्र सरकार से राम मंदिर निर्माण के लिए तीन माह का ट्रस्ट गठित करने का आदेश दिया है। इसके बाद ट्रस्ट बनाने की कवायद शुरू हो गई है। इस बीच राम जन्मभूमि न्यास चाहता है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के देखरेख से ही राम मंदिर का निर्माण हो। राम जन्मभूमि न्यास के महंत नृत्य गोपाल दास ने यह बात कही। देश दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें P3 news के साथ। धन्यवाद।